भारत और पाकिस्तान के बीच वर्ड कप 2023 के मुकाबले में खिलाडियों के बीच तनातनी भी सामने आई मुहम्मद रिजवान के बैटिंग शुरू करने में देरी से भारतिय खेमा उखड गया टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा ने इस मसले पर अंपायर से बात की तो विराट कोली भी उखरे हुए दिखे वे इमेजिनरी घडी को देखते हुए समय काउंट करते नजर आए इस घटना का विडियो ICC ने भी ट्वीट किया है मोहम्मद रिजवान चौथे नंबर पर बैटिंग के लिए उत्रे थे घटना की अनुसार पाकिस्तान की पारी का तेरहवें ओवर हार्दिक पंड्याने फिंका इसकी तीसरी गेंद पर इमाम उलहक विकेट के पीछे कैच दे बैठे और लौट गए उन्होंने 36 रन की पारी खेली इसके बाद रिजवान बैटिंग के लिए आए लेकिन वे बैटिंग शुरू करने में समय लेते हैं क्रीज पर गार्ड लेने के साथ ही वे फिल्डिंग को भी जाचते हैं और फिर आराम आराम से बैटिंग पॉजिशन में आते हैं मगर 14 अक्टूबर को अहमदाबाद में भारतिय खिलाडियों का इन हरक्तों को देखकर सबर तूटता सा दिखा रिजवान के बैटिंग शुरू करने में वक्त लेने पर रोहित अंपायर से बात करते दिखे ऐसा लग रहा था कि वह अंपायर से दखल देने को कह रहे ये हरक्ते आज की मैच में नहीं जब भी इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के साथ जब भी मैच होता है तो ऐसे ही हरक्ते देखने को मिलते हैं